दमपद गाथा कथा नंबर 47 47 पुफवक्की कथा है यह जो कहानी है कथा है वो इस प्रिकार से है राजा पसेंदी जो कौसल राज्य का यानि कौसल प्रदेश या कौसल राज्य उससे मेंना नाम था तो कौसल राज्य का जो राज्य था पसेंदी या पसेंजीत या प्रसंजीत वो बहुत ज़्यादा धमों में यानि प्रायकर्टिक नियमों में अपने आपको रखता था और भगवान बुद्ध से और उनके धम से और उनके ग्यान से वो ज़्यादा इतना प्रभावित हुआ कि उसने अपना सारा राजकाज धम के नुसार प्राकरतिक नियम के नुसार जनता को सुख में बनाने के लिए करने लगा जादा धम में गया तो उसने अपना जीवन भी सादा कर लिया और साधा जीवन रहते हुए, राजय का राजा रहते हुए, वो प्रजा की सेवा में रत रहने लगा अपने परिवार को जो उसका पुत था विडू ढब विडू ढब जो था, वो बाल बुद्धी था उसको भी वो बारबार अनुविय करके कहकर तर्टबे उसको दिखा दिखा कर उसको बारबार उसकी रिक्वेश्ट करके कहता था कि वो धम के अनुसार चले और धम के अनुसार ही अपने जीवन को ढ़ाले मगर जो विडू ढब था, उसे राजसी थाट का राजा होने का बड़ा ही गवंड था और वो उसी में पला बड़ा हो रहा था और उसको थाट चाहिए थे चुकि बार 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 उसकी पिता उसको ये कहते थे कि इसमें कुछ नहीं रखा, ये सब अनिच्य है, अनित्य है तुमको अपना जीवन धम के नुसार करना चाहिए ताकि दाज सुख में चले मगर वो इस बात को इधर कान से सुनता, उधर से निकाल देता इस बीच में बार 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 लगातार कहने से वो अपने पिता से चड़ने लगा, पसंजी से चड़ने लगा और उसने ये पाया कि चड़ने का जो कारण है वो भगवान बुद्ध की धम की सिख्खाएं हैं, सिख्छाएं हैं इसलिए वो भगवान बुद्ध से भी काफी ज़्यादा चड़ने लगा जब वो राजा बना और गद्धी का हगदार हुआ तो अपनी इसे चड़ना और कुड़न की वैसे उसने भगवान बुद्ध के वनसजों के जो उनके परिवार के लोग पीछे रहागे थे साख के वस्मे कबल वस्तु के अंदर वहां हमला कर दिया हमला करने के दोरान में जितने भी साख के लोग थे वह सब अपनी जान बचा के क्योंकि वह सभी धंग को मानते थे इसलिए वह अपनी स्वर्च्छत स्थानों पर चले गए वहां से लोट के आने के बाद चुकि जो सेना थी उसकी और वो ठक गया था तो वो अचिरवती जो रिवर थी यानि गंगा अचिरवती गंगा गंगा सभी रिवर को बोलते हैं जितने भी भारत में नदियां हैं जो पानी भैता जहां भी पूरे भारत में उन सब को पाली भासा में गंगा कहते हैं तो जो अचिरवती गंगा थी जो आज की डेट में रापति है वहाँ उसमें विसराम इसल लगाया और उसके किनारे पर विसराम करें लगा रात को अचिरवती गंगा थी उसमें पानी बढ़ गया, बाड आई और वो सब को बहा के ले गई इस बात की चर्चा जब भिक्कु संग में हुई तो भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही जो गाथा नंबर 47 है गाथा नंबर 47 इस प्रिकार से है पुप्फानी हेव पची नंतंग वयासत्त मनसं नरंग सुत्तं गामं महो घो वय मच्चु आदाय गच्छती पुफानी हेव पची नंतंग पुफानी माने यहाँ फूल है और चुकि यह फूल का वग है पुफ वग है पुस्प का वर्ग है फ्लोवर का सेक्शन है तो यहाँ जो पुफानी का मतलब है वो है जो जितने भी खराब खराब आपने फूल चुने जो क्रोध के, लालच के, दोव मनस्य के, दुएस के, राग के जो फूल चुने हेब माने होता है निश्य ही और पची नंतंग माने होता है चुने हुए यानि चुगे हुए वयासत मनसंग वयासत का मतलब होता है जो गहुत जादा बराईयों में रहता है वयासन में रहता है ऐसे मनसे युक्त वयासत मनसंग यानि वयासन के जो जितना भी वयासन है उसके मनसे युक्त नरंग, नरंग माने मनुस्य या नर जो नर ऐसे वैसन के फूलों को चुनता है निश्चे ही सुत्तंग आमंग महा ओगो महा ओगो यनि सुत्तंग माने तीन सब्द हैं सुत्तंग के सुत्तंग का माने एक तो होता है सोया हुआ एक सुत्त जो होते है जो मैं बोल रहा हूँ जैसे सुत्त नंबर 47 एक सुत्त ये है और एक सुत्त बोलते है धागे को उसको भी सुत्त बोलते है सुत्त के पाली में तीन मतलब है यहाँ है कि जो सुत्त माने सोया हुआ सुत्तं गामंग गामंग का मतलब है गाओं जो गाओं है जो सोया हुआ गाओं है पच्छु का मतलब है मिर्तु और आदाय का मतलब पकड लेती है जकर ले जाती है यानि इस पूरी बात का मतलब हुआ कि जो व्यक्ति व्यसन के और जो दौर्मनस से होता है या जो पाप करम होते हैं उनके फूलों को चुनता है वो व्यक्ति को बार बहा कर ऐसे ले जाती है यानि मिटती उसको ऐसे ले जाती है जैसे सोते हुए गाउं को बार बहा के ले जाती है इसका सीधा सा आर्थ ही ये हुआ कि अगर आप जीवन में आप अगर बुराईयां चुनेंगे पूरी जीवन में आप बुराई काम करते रहेंगे चाहें वो लोग का है, लालच का है, वेवचार का है, शराब का है या जो असम्यक आजिवी का है, या जो असम्यक वानी है, या असम्यक कम है ये सारे जितने भी ब्राई के काम है पापकर में, अगर वो आप जीवन में उनके फूल चुनते रहेंगे तो वो जब फूल चुनने के बाद में जो उनका कम का परणाम आएगा उनका परणाम आएगा वो ठीक ऐसे आएगा जैसे रात के समय या दिन के समय चुपचा बाल आती है और वो पूरे गाउं को भाग ले जाती है ऐसे ही अचानश मिर्टु आती है और वो सरीर को ले जाती है समाप कर देती है निश्चती ही हर हालत में 100% यह इसका मतलब है धन्यवाद आप सभी से यह निविदन है कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ रितना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी दूतियं पी धम्मं सरेणं गच्छामी भूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छादी, भूतियं पी सर्णं सर्णं गच्छादी, ततियं पी बुद्धं सर्णं गच्छादी, ततियं पी बुद्धं सर्णं गच्छादी, ततियं पी धम्मन तर्व कर्फ्षाम। ततियं पी धम्मन कर्फ्षाम। तेतियम पिसन्दम सर्णम तर्शामी साथू, साथू, साथू